Namaskar Dosto, sales MIS के interview में पूछा जाने वाला सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आपके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों, इस क्वेश्चन को हमारे एक सब्सक्राइबर विशाल जी ने हमसे पूछा है और मुझे लगा ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपके लिए ये Video लेकर आ गया हूँ। अगर आपके भी मन में कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप MIS Interview में नहीं दे पाए थे तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अगर मुझे लगा वो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो उसकी Video हमारे चैनल पर आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो आइए दोस्तों, Video को आरंभ करते हैं। Namaskar Dosto, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों, अगर आप Sales MIS के interview में बैठते हैं, अगर आपने 10 interview को अटेंड किया है तो 7 से 8 interview में ये Question जरूर पूछे जाते हैं, क्योंकि हर कंपनी अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहती है और ग्रो करने के लिए तरह तरह के इंसेंटिव स्कीम लेकर आती है, डीलर के लिए, रिटेलर के लिए एंड डिस्ट्रीब्यूटर के लिए। और आपका काम क्या है, मंथली उस इंसेंटिव को कैलकुलेट करके मैनेजमेंट को प्रोवाइड कर देना, ठीक है। तो इसलिए ये Question जरूर पूछे जाते हैं अगर आप Sales MIS के interview में बैठते हैं तो Question को ध्यान से समझिएगा और Video को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ आप देखिए इंसेंटिव का हमारा स्लैब दिया हुआ है और मुझे यहाँ इंसेंटिव कैलकुलेट करके लाना है, ठीक है। तो जो हमारा इंसेंटिव का स्लैब है ये हमारा अटेंडेंस परसेंटेज के बेस पे है। दोस्तों, जब आप Sales MIS Interview में बैठेंगे तो Question के पैटर्न सेम होंगे, कॉन्सेप्ट सेम होंगे, टेक्निक सॉल्व करने की सेम होगी, बस हो सकता है कि आपका लॉजिक कुछ डिफरेंट हो। डिफरेंट that means यहाँ अभी देख रहे हैं हमारा अटेंडेंस परसेंटेज के बेस पे लॉजिक है, ठीक है, और वहाँ हो सकता है कुछ अमाउंट के बेस पे हो। तो हमारा सब कुछ सेम होगा, पैटर्न भी और टेक्निक्स भी उसे सॉल्व करने की, ठीक है, बस लॉजिक डिफरेंट होगी। अगर आपने इसे सॉल्व कर लिया तो आप कोई भी लॉजिक सॉल्व कर सकते हैं, दैट्स इट, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ लिखा क्या है, मोर देन 90% अटेंडेंस जिन एम्प्लॉय की है उसको मुझे 100% मान के उन्हें हमें फुल इंसेंटिव दे देनी है 3500, ठीक है। जिन एम्प्लॉय की अटेंडेंस 80 टू 90% है उनकी अटेंडेंस हमें 75% मान के 2625 रुपये प्रोवाइड कर देनी है, ठीक है। और जिनकी अटेंडेंस 80% से नीचे है उनको हमें 0% अटेंडेंस मान के उनको कुछ भी प्रोवाइड नहीं करना है, दैट्स इट. तो इसे हम दो तरीकों से करेंगे, पहला हम इफ कंडीशन से करेंगे, दूसरा हम वीलुकअप फॉर्मूले के द्वारा करेंगे। तो आइए Video को शुरू करते हैं। यानी यहाँ हमारे जो एम्प्लॉय हैं ये 30 डेज में से इतने दिन प्रेजेंट थे, तो इसके बेस पे हम इनका अटेंडेंस परसेंटेज निकाल लेंगे। आप सभी को पता होगा परसेंटेज कैसे निकालते हैं, इक्वल टू करेंगे, ठीक है, पेड डेज डिवाइडेड बाई हम कितना कर देंगे, ये मंथ डेज, ठीक है, इंटर मार देंगे, ठीक है, और इसको हम क्या करेंगे, ड्रैग कर देंगे। तो अभी आप देखिए हमारे पास परसेंटेज आ चुका है। अभी आप देखिए यहाँ परसेंटेज शो नहीं कर रहा, आपको क्या करना है, इसे सेलेक्ट करना है, या तो आप कंट्रोल शिफ्ट 5 प्रेस करेंगे तो परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा, या आप यहाँ से क्लिक करके ये परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लिखेंगे इक्वल टू इफ, ठीक है, this attendance percentage is greater than, पहले हम क्या करेंगे 90% करेंगे, ठीक है, तो हमारा क्या आ जाए, यहाँ लिखा है ना मोर देन 90 परसेंट कितना है 3500, तो हम यहाँ लिखेंगे कॉमा डबल इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे 3500। अगर आप डबल इन्वर्टेड कामा नहीं भी लगाएंगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा, क्योंकि ये हमारी वैल्यू है। अगर टेक्स्ट होता तो ना आता, तब आपको डबल इन्वर्टेड कामा ज़रूर से लगाना पड़ता, ठीक है। डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज, फिर से कॉमा लगाया, एक और इफ कंडीशन लगाएंगे, if this attendance percentage is, अब दूसरा क्या लॉजिक है, बिटवीन 80 टू 90 परसेंट अगर है तो हमें दे दो 2625 रुपया, ठीक है। तो greater than equal to 80 percent, ठीक है, कॉमा डबल इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे 2625, ठीक है, डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज, ठीक है, कॉमा फिर एक और लास्ट इफ कंडीशन लगाएंगे। लास्ट हमारा क्या है, लेस देन 80 परसेंट है तो हमें दे दो ज़ीरो। तो हम क्या करेंगे, this attendance percentage is less than 80 percent, ठीक है, तो हमें दे दो क्या आप, कॉमा डबल इन्वर्टेड कामा में zero, double inverted comma close, bracket बंद और एंटर। तो ये देखिए हमारे पास आ गया। अब इस फॉर्मूले को हम क्या करेंगे, ड्रैग कर देंगे। ये देखिए हमारे पास आंसर आ गया। अगर मैं यहाँ देखिए 80 करूँगा तो ये देखिए हमारे पास आ गया 2625, यानी 80 टू 90 है तो देखिए 2625। अगर मैं 90 भी करूँगा तो भी देखिए 2625, लेकिन जैसे हमारा 90 से अबव हुआ तो ये देखिए 3500 यहाँ है ना, मोर देन 90 परसेंट। अगर मान लीजिए ये हमारा 67 है तो देखिए ज़ीरो, तो यानी ये हमारा आंसर करेक्ट आ रहा है, ठीक है। ये हमारा हो गया इफ कंडीशन के द्वारा। अब दूसरा हम करेंगे क्या, वीलुकअप फॉर्मूले के द्वारा, ठीक है। इसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ एक कंडीशन बनानी होगी। हम लिखेंगे क्या, ज़ीरो परसेंट अगर है तो हमें दे दो ज़ीरो, ठीक है। इसको मैं जर्नल कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। ये हो गया पहला हमारा कंडीशन। दूसरा क्या है हमारा, आप देख रहे हैं 80 टू 90 परसेंट है तो 2625, तो हम यहाँ लिखेंगे 80 परसेंट, ठीक है, अगर है तो 2625, ठीक है। और दूसरा क्या है, मोर देन 90 परसेंट है ना तीसरा, तो यहाँ हम लिखेंगे 91 परसेंट, ठीक है, तो हमें दे दो 3500। ये हो रहा है, तो ये हमारा कंडीशन हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ क्या करेंगे, इक्वल टू वी लुकअप, ठीक है, लुकअप वैल्यू हमारी ये हो जाएगी, कॉमा टेबल अरे हमारा ये हो जाएगा। ये कंडीशन मैं इस तरह क्यों टाइप किया आपको अभी समझा देता हूँ। कॉमा कॉलम इंडेक्स नंबर हम टू लेंगे क्योंकि हमारे वैल्यू दूसरे कॉलम पे है, ठीक है, टू। और अब हम क्या करेंगे, इस रेंज को फ्रीज कर देंगे, अरे वाले रेंज को F4 की प्रेस करके, राइट। अब हम कॉमा एग्जैक्ट मैच के लिए ज़ीरो नहीं लगाना हमें, क्योंकि अगर हम एग्जैक्ट मैच के लिए ज़ीरो लगा देंगे, अगर मान लीजिए हमारी अटेंडेंस आई 67 परसेंट, तो इसमें 67 तो कहीं है नहीं, तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, एन ए एरर आ जाएगा, क्योंकि हमारे अरे में लुकअप वैल्यू तो अवेलेबल है ही नहीं। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ कुछ भी नहीं लगाएंगे और ब्रैकेट बंद कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या करता है, जैसे हम ब्रैकेट बंद करके इंटर मारेंगे तो वीलुकअप क्या करता है, अप्रॉक्सीमेट मैच लगा देता है, ठीक है। ये देखिए अभी अब मैंने इंटर मारा, ठीक है, और मैं इस फॉर्मूले को ड्रैग कर देता हूँ।
अब देख रहे हैं आंसर आ चुका। अब मान लीजिए मैंने यहाँ दिया 80 परसेंट, तो देखिए 80 पे हमारा क्या था, 2625 था, 81 दिया, ये देखिए 2625 फिर भी आ रहा है। जैसे मैंने 45 कर दिया तो ये देखिए लेस देन 80 है तो हमारा ज़ीरो आ गया। अब मान लीजिए मैं 91 करता हूँ तो देखिए 3500 आ रहा है। तो यानी ये हमारा सारा क्राइटेरिया फॉलो कर रहा है, यानी हमारा फार्मूला सही है। तो अब मैं आपको अप्रॉक्सीमेट मैच का मतलब समझा देता हूँ। ये वी लुकअप करता क्या है, देखिए जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ लिखा 85, ठीक है, तो ये क्या गया 80, 80 परसेंट इसे मिला 2625। अब ये क्या करेगा, अप्रॉक्सीमेट मैच मतलब अनुमानित वैल्यू, लगभग वैल्यू। 81 तो हमारा है नहीं, 82 तो हमारा है नहीं, 83, 84 हमारा कुछ भी नहीं है, तो ये क्या करेगा, यही वाली वैल्यू उठाकर दे देगा 2625। लेकिन जैसे मैंने लिखा 91, तो देखिए 91 तो इसके पास है, तो 3500 आपको उठा के दे दिया। अब 92 करते जाएंगे, चाहे जितने भी करते जाए, आगे बढ़ाते जाए, यही वाली वैल्यू आपको देता रहेगा। अगर मान लीजिए मैंने यहाँ लिखा 56, तो ये देखिए हमारा ज़ीरो आ गया, क्योंकि यहाँ आप देखिए ज़ीरो के बाद 56 तो इसे कहीं दिख नहीं रहा, तो ये क्या करता है, अप्रॉक्सीमेट मैच करता है, ठीक है। अप्रॉक्सीमेट मैच लगाते समय आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्या, आइए समझते हैं। जैसे वी लुकअप, ठीक है, लुकअप वैल्यू ये, टेबल अरे मैंने लिया ये, ठीक है, कॉमा टू कॉमा। अभी देखिए अप्रॉक्सीमेट मैच में क्या बोलता है, the value in the first column of table array must be sorted in ascending order, यानी आपका स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट वैल्यू होनी चाहिए, जो आपका अरे में पहली वैल्यू है, जो हमारी ये लुकअप वाली कॉमन वैल्यू होती है। तो ये देखिए यहाँ मैंने असेंडिंग ऑर्डर में रखा भी है। अगर आपका ये असेंडिंग ऑर्डर में नहीं रहा तो आंसर गलत आएगा। अगर मान लीजिए मैंने 80 यहाँ कर दिया, 0 यहाँ कर दिया, 91, तो आंसर नहीं आएगा। तो इस तरह अगर आपकी सिचुएशन बनती है MIS interview में, तो इस तरह भी कंडीशन लगा के आप इसको क्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों Video पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब, Video को लाइक, शेयर, कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video.